हेलो स्टूडेंट्स, तो आज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ एक नया टॉपिक जिसका नाम है क्या, बायोमॉलिक्यूल्स, ठीक है ना। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ट्वेल्थ के चैप्टर, ट्वेल्थ के ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, ठीक है ना। इसमें हम सबसे पहले जानेंगे ये कि बायोमॉलिक्यूल्स होता क्या है, कितने तरह के बायोमॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है ना, जो आपका बायोमॉलिक्यूल्स का फंक्शन क्या होता है, ठीक है ना। तो देखिए ध्यान से, बायोमॉलिक्यूल्स एक ऐसा केमिकल कंपाउंड्स है, ठीक है ना, जो आपके लिविंग ऑर्गेनिज्म में, मतलब हमारे शरीर के अंदर प्रेजेंट होते हैं, या हम लोग कह सकते हैं कि हम लोग उसको खाना के थ्रू लेते हैं, कुछ खाना खाते हैं, ठीक है, जैसे कार्बोहाइड्रेट्स हो गया, प्रोटीन्स हो गया, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, मतलब फूड के थ्रू हम लोग क्या करते हैं, उसको बॉडी में लेते हैं। आ रही बात समझ में? तो इसी के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। तो सबसे पहले जानेंगे कि बायोमॉलिक्यूल्स होता क्या है, व्हाट इज बायोमॉलिक्यूल्स। हम लोग का जो ग्रोथ होता है, हम लोग जो फंक्शन करते हैं वो किसकी वजह से करते हैं, तो जो हम लोग फंक्शन कर पाते हैं या जो शरीर का ग्रोथ होता है, ठीक है ना, ये सब न सब कहीं ना कहीं आपके बायोमॉलिक्यूल्स ही होते हैं। अरे बात समझ में? तो बायोमॉलिक्यूल्स क्या होता है, biomolecules are the chemical compounds which present in the living organism and which perform an important function in the body. जैसे ग्रोथ हो गया आपका, रिप्रोडक्शन सिस्टम हो गया, रिप्रोड्यूस जैसे हम लोग करते हैं बच्चों को, वो हो गया। तो बहुत सारी चीज़ें जो होती है शरीर के अंदर से, ठीक है ना, वो कौन करवाता है आपका, बायोमॉलिक्यूल्स ही करवाता है, ठीक है ना। तो हम लोग यहाँ पे क्या बोल सकते हैं बायोमॉलिक्यूल्स के बारे में कि BIOMOLECULES are the chemical compound. क्या होता है ये आपका, केमिकल कंपाउंड्स होता है, ठीक है, प्रेजेंट या found in the living organism, ठीक है ना, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म में वो प्रेजेंट होता है, and which perform an important function, important function in the living organism. कोई दिक्कत है यहाँ तक? लिविंग ऑर्गेनिज्म में वो क्या करता है कि इंपॉर्टेंट फंक्शन रोल प्ले करता है, ठीक है ना। तो जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बायोमॉलिक्यूल्स है, इंपॉर्टेंट बायोमॉलिक्यूल्स, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बायोमॉलिक्यूल्स है, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है ना, प्रोटीन, कहते हैं ना कि कार्बोहाइड्रेट खाइए, प्रोटीन खाइए, ठीक है ना, ताकत मिलेगा, शक्ति मिलेगा, ग्रोथ होगा शरीर का, ठीक है ना। फिर से लेते हैं हम लोग क्या, न्यूक्लिक एसिड और लिपिड, ठीक है ना, जिसमें हम लोग को ये तीन के बारे में पूरा अच्छे से पढ़ना है, ठीक है ना। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड के बारे में हम लोगों को डिटेल में पूरे अच्छी तरह से पढ़ना है इसके बारे में, ठीक है ना। तो बायोमोलिक्यूल समझ में आया कि जो बॉडी के अंदर जो भी फंक्शन होता है, जो भी हम लोग करते हैं या हाथ चलाते हैं, ऐसे करते हैं, तो ये सब किसका देन होता है, बायोमोलिक्यूल कंपाउंड का ही देन होता है, ठीक है ना। या मैं जो शरीर बढ़ता है या जो रिप्रोड्यूस, रिप्रोड्यूस करते हैं हम लोग बच्चे को, ठीक है ना, तो वो सबका सब क्या होता है, आपका बायोमोलिक्यूल्स की वजह से ही होता है, ठीक है ना। ये लोग अपना फंक्शन परफॉर्म करता है वहाँ पे और आगे बॉडी अपना परफॉर्म करता है फंक्शन, ठीक है ना। तो इसके बारे में तो खैर डिटेल बायोमोलिक्यूल्स के बारे में डिटेल हम लोग कहाँ पढ़ते हैं, आपके बायोलॉजी चैप्टर में पढ़ते हैं, क्योंकि वहाँ पे एक चैप्टर दिया हुआ है बायोमोलिक्यूल्स, ठीक है ना। बट हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे कि ये कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, ये कितने तरह के होते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है ना, या प्रोटीन है, प्रोटीन कितने तरह के होते हैं, बस न्यूक्लिक एसिड क्या होता है, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट का स्ट्रक्चर क्या होगा, कितने तरह के होते हैं, बस ये सब हम लोग पढ़ना है। अब ये क्या क्या फंक्शन प्ले करता है ये सब हम लोग वहाँ पे नहीं पढ़ने से कहाँ पढ़ते हैं हम लोग, बायोलॉजी के अंदर, ठीक है ना। सो नोट कीजिए, फिर हम लोग आगे बात करते हैं। यहाँ पे क्या कार्बोहाइड्रेट्स, क्या कार्बोहाइड्रेट्स क्या होता है carbohydrates? Carbohydrates are the polyhydroxylated aldehyde or ketone in which in which in which all carbon contains at least at least one OH group except carbonyl group, ठीक है ना, मतलब अल्डिहाइड या तो कीटोन। ये क्या आपका एक डेफिनेशन है किसका, कार्बोहाइड्रेट्स का। कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट पॉलीहाइड्रोक्सिलेटेड, पॉली पॉलीहाइड्रोक्सिलेटेड मतलब क्या हुआ, मतलब जहां पे एक से ज़्यादा OH ग्रुप प्रेजेंट होगा उसको क्या बोलते हैं हम लोग, पॉलीहाइड्रोक्सिलेटेड। अल्डिहाइड एंड कीटोन मतलब उसमें क्या होगा आपका, अल्डिहाइड भी होगा, साथ में क्या हो सकता है आपका, मतलब अल्डिहाइड भी होगा और या क्या हो सकता है आपका कीटोन भी हो सकता है। आ रही बात समझ में, लेकिन दोनों एक साथ नहीं हो सकते हैं, ये बात को ध्यान रखना है। In which all carbon contains at least one OH group, जिसमें सारे कार्बन कंटेंट क्या करते हैं आपके, कम से कम एक OH ग्रुप कंटेंट करते हैं। जितने भी कार्बन है ना वो सबके सब क्या करते हैं आपके, मतलब उसके पास में क्या होगा, एक OH ग्रुप प्रेजेंट होगा, लेकिन कार्बोनिल कार्बन में प्रेजेंट नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल देखिए ध्यान से यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे लेता हूँ, यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे C H O H O H whole N C H two O H, check कीजिए इसको, क्या यहाँ पे फंक्शनल अल्डिहाइड प्रेजेंट है, ठीक है ना। क्या इस कार्बन पे क्या कोई ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है क्या, नहीं है। यहाँ पे देखिए ध्यान से, ये कार्बन, ये कार्बन, इस पे क्या ओ एच है ना, एक ओ एच है ना, तो एक ओ एच ग्रुप प्रेजेंट होगा। अरे बात समझ में, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, कार्बोहाइड्रेट्स। जैसे यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पे C H two O H C double bond O H O H whole N C H two O H, यहाँ पे चेक कीजिए, क्या ये कार्बोनिल कार्बन है, क्या यहाँ पे ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, नहीं है। बट यहाँ पे देखिए ध्यान से ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, यहाँ पे ओ एच प्रेजेंट है, यहाँ भी ओ एच प्रेजेंट है। अरे बात समझ में, तो क्या हुआ, पॉलीहाइड्रॉक्स मतलब एक से ज़्यादा, एन का मतलब यहाँ पे क्या होगा, एन क्या होगा यहाँ पे वन टू थ्री फोर, अरे बात समझ में। और यहाँ पे एन क्या होगा आपका जीरो वन टू थ्री, कोई दिक्कत है यहाँ तक क्लियर है? मतलब वहाँ पे एन ध्यान रखना कि जीरो से स्टार्ट हुआ, यहाँ पे एन कितना से स्टार्ट होगा आपका, वन से स्टार्ट होगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे ये जो आपका कार्बोहाइड्रेट है उसमें क्या प्रेजेंट है आपका, C H O group present है, मतलब अल्डिहाइडिक ग्रुप प्रेजेंट है। और यहाँ पे जो कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट है उसमें क्या है आपका, कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है ना। और इसमें क्या है, एक से ज़्यादा पॉलीहाइड्रोक्सिलेटेड का मतलब क्या होता है कि एक से ज़्यादा ओ एच ग्रुप प्रेजेंट होना चाहिए। तो देखिए ध्यान से यहाँ पे, यहाँ पे एक और यहाँ पर वन रखेंगे तो दो हो जाएगा ना, एक से ज़्यादा हो गया ना। यहाँ पे देखिए ध्यान से यहाँ पे अगर यहाँ पे जीरो रखेंगे तब भी यहाँ पे दो आएगा ना, तो एक से ज़्यादा हो गया ना। अरे बात समझ में, मतलब एक से ज़्यादा अगर ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है लेकिन वो सारे के सारे ओ एच ग्रुप कार्बन पे प्रेजेंट होना चाहिए, लेकिन वो कार्बन नहीं होना चाहिए जो अल्डिहाइड या कीटोन का कार्बन है। अरे बात समझ में, तो क्या कहलाएगा आपका, कार्बोहाइड्रेट्स। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? अरे बात समझ में, तो ये है आपका कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो आपका क्या होता है, स्वीट इन टेस्ट होता है जनरली, सब तो नहीं, लेकिन जो कार्बोहाइड्रेट्स है वो क्या होते हैं आपके जनरली स्वीट इन टेस्ट, इसलिए कहा, क्या कहा जाता है इसको, आपको शुगर भी कहा जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक लाइन लिख लीजिएगा कि carbohydrates are generally sweet in taste so they are called sugars. अरे बात समझ में, carbohydrates are generally sweet in taste, या ऐसा लिख लीजिए generally carbohydrates are sweet in taste so they are called sugars. अरे बात समझ में, जैसे देखिए ध्यान से सुक्रोज, आपका जो चीनी है ना उसमें क्या है, सुक्रोज है, कोई दिक्कत यहाँ, जैसे मिल्क है उसमें क्या है, लैक्टोज है। अरे बात समझ में, तो चीनी मीठा होता है, लैक्टोज मीठा होता है, मतलब जो दूध पीते हैं तो मीठा लगता है ना, अगर चीनी नहीं भी डलती तभी तो मीठा लगता है, बहुत ज़्यादा मीठा नहीं लगता बट मीठा तो लगता है ना, थोड़ा सा भी तो लगता है ना मीठा, तो वो किसकी वजह से, वो लैक्टोज की वजह से है, ठीक है ना। और लैक्टोज क्या है आपका, स्वीट इन टेस्ट, मतलब मीठा होता है। सुक्रोज क्या होता है आपका, स्वीट इन टेस्ट, जो कि मीठा होता है सुक्रोज। अरे बात समझ में, इसलिए कहा जाता है कि कार्बोहाइड्रेट जो होगा आपका स्वीट इन टेस्ट होगा। Carbohydrates are sweet in taste generally, सब कार्बोहाइड्रेट नहीं होते हैं, आगे बताऊंगा स्टार्च, ठीक है, ग्लाइकोजन, गम्स, ये सब जो है ना आपके सेलुलोज, ये सब स्वीट नहीं होते हैं, मीठा नहीं होते हैं सब। अरे बात समझ में, लेकिन फिर भी उसको क्या कहा जाता है, कार्बोहाइड्रेट्स ही कहा जाता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर टर्म, यहाँ पे एक, एक वर्ड लिखा वहाँ पे क्या, जनरली, कि generally carbohydrates are sweet in taste, generally carbohydrates are sweet in taste so they are called sugar. कोई दिक्कत यहाँ तक, जो स्वीट होगा उसको क्या बोल देंगे, शुगर बोल देंगे। जैसे ग्लूकोज, ठीक है ना, स्वीट होता है उसे क्या बोल देंगे, शुगर बोल देंगे हम। सुक्रोज शुगर, शुगर हो जाएगा। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? इसको नोट कीजिए, हम लोग फिर आगे बढ़ते हैं। अब इसे पढ़ते हैं क्या, क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है ना। कार्बोहाइड्रेट्स को हम लोग फर्दर क्लासीफाई किए on the basis of hydrolysis. Hydrolysis का मतलब क्या होता है, वाटर के प्रेजेंस में ब्रेकिंग, ठीक है ना। वाटर के प्रेजेंस में ब्रेकिंग, वाटर का भी ब्रेकिंग होता है, कंपाउंड का भी ब्रेकिंग होता है। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? इसको पहले नोट कर लीजिए, ये समझ में आ गया होगा कि carbohydrates are polyhydroxylated aldehyde ketone in which all the carbon contains at least one OH group except, except carbonyl, carbonyl carbon, except carbonyl group, aldehyde और कीटोन। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? और ये जनरल फॉर्म हुआ इसका अल्डिहाइड का, मतलब एक ऐसा कार्बोहाइड्रेट जिसमें अल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट हो। अल्कोहल तो दोनों में प्रेजेंट होगा, अगर अल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट हुआ एक कैटेगरी बना, कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट हुआ एक कैटेगरी बना। आ रही बात समझ में? कोई दिक्कत यहाँ तक? इसको बोलते हैं अल्डोज, इसको बोलते हैं कीटोज। आगे हम क्लासीफाई करेंगे on the basis of number of carbon atom and, and functional group present in the carbohydrates, ठीक है ना। तो इसको हम लोग बोलते हैं जनरली क्या, अल्डोज। अल्डिहाइडिक फंक्शनल ग्रुप है ना, अल्डोज, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, कीटोज। तो हम लोग फर्दर इसके बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना। क्लासीफाई करूंगा इसको भी हम, ठीक है ना। प्लीज नोट कर लीजिए आप लोग जल्दी से इसको। नेक्स्ट यहाँ पे है क्या, Classification of carbohydrate, classification of carbohydrate on the basis of hydrolysis, ठीक है ना। Classification of carbohydrate on the basis of hydrolysis, ठीक है ना। देखिए ध्यान से यहाँ पे फर्स्ट होता है, यहाँ पे वो होता है आपका क्या, मोनोसैकेराइड्स, मोनोसैकेराइड्स, ठीक है। क्या होता है मोनोसैकेराइड्स? देखिए ध्यान से, मोनोसैकेराइड्स मतलब मोनो का मतलब एक, मतलब एक ऐसा कार्बोहाइड्रेट जो सिर्फ और सिर्फ एक ही यूनिट से बना होगा, जो सिर्फ और सिर्फ एक ही यूनिट से बना होगा। जब इसका हम लोग करते हैं हाइड्रोलिसिस, मतलब वाटर के साथ में रिएक्शन करवाते हैं, तो वो फर्दर ब्रेक नहीं करता है, वो फर्दर ब्रेक नहीं करता है। अरे बात समझ में कोई दिक्कत है यहाँ तक? उसको क्या बोलते हैं हम लोग, मोनोसैकेराइड्स। क्लियर है यहाँ तक? यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि carbohydrate which do not break into further smaller unit on hydrolysis, that is which composed of only one unit, जो केवल एक ही यूनिट से कंपोज होता है, ठीक है ना। मतलब उस एक ही यूनिट हो, सोच, सोचिए जरा, अगर एक ही यूनिट होगा तो फिर वो कैसे फर्दर ब्रेक करेगा? अरे बस समझ में, जब कोई दो चीज़ से बना होता है तभी तो उसको ब्रेक कर सकते हैं अलग। अब इसे अकेले है कोई तो उसको कैसे ब्रेक कर सकते हैं? अरे बात समझ में यहाँ तक? तो कहने मतलब कि उसको क्या बोलते हैं हम लोग, unit are called monosaccharides, are called monosaccharides. कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? इसमें एग्जाम्पल आपका आ जाएगा ग्लूकोज, जो मेन एग्जाम्पल मैं वही लिख रहा हूँ यहाँ पे, फ्रक्टोज आने के लिए तो बहुत सारा एग्जाम्पल आ जाएगा, ठीक है ना, एलोज, एल्ट्रोज, मैनोज, आइडोज, ग्लूकोज, गैलेक्टोज, ठीक है ना, राइबोज, बहुत सा एग्जाम्पल आ जाएगा, लेकिन उतना अपने काम का नहीं है। तो ग्लूकोज, फ्रक्टोज ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। और ये जो होता है आपका कि monosaccharides, monosaccharides are soluble in water. जब ये अरे बस में सॉल्युबल इन वाटर मतलब वाटर में क्या होता है, ये सॉल्युबल होता है, ठीक है ना, एंड स्वीट इन टेस्ट, और ये मीठा भी होता है। So they are called sugar, इसलिए इसे क्या कहा जाता है आपका, शुगर कहा जाता है। कि मोनोसैकेराइड्स क्या होता है, सॉल्युबल होता है वाटर में, ठीक है ना, ग्लूकोज, फ्रक्टोज सब क्या होता है, सॉल्युबल होते हैं वाटर में, और ये क्या होता है आपका, मीठा होता है टेस्ट में, इसलिए क्या कहा जाता है इसको, शुगर कहा जाता है। आगे बात समझ में आता है, क्लियर है, ये इसका एग्जाम्पल है, ठीक है ना। तो ये क्या होगा आपका, मोनोसैकेराइड्स, ठीक है ना। अब यहाँ पे सेकेंड आपका क्या आता है, ओलिगोसैकेराइड। सेकेंड क्या आता है आपका, ओलिगोसैकेराइड। पहले इसको नोट कर लीजिए आप लोग। अब देखते हैं यहाँ पे जो मोनोसैकेराइड्स है ना, वो लगभग 20 है, about 20 monosaccharides are known to present in the nature, ठीक है ना। 20 लिख लीजिएगा इस लाइन को कि 20 monosaccharides are known which are present in the nature, मतलब 20 मोनोसैकेराइड ऐसा जो जिसको हम लोग जानते हैं, ठीक है, और नेचर में आपका क्या है, प्रेजेंट है। मैंने यहाँ पे दो ही एग्जांपल दिया, ग्लूकोज और फ्रक्टोज, और भी है, मैंने बताया भी था कि और भी इसका भी आपका क्या है, आपका मोनोसैकेराइड्स है, ठीक है ना। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे, लेकिन ध्यान रखना कि 20 मोनोसैकेराइड्स अभी तक जाना गया है, ठीक है। सेकेंड है आपका क्लासिफिकेशन के अंदर ओलिगोसैकेराइड्स। ओलिगोसैकेराइड्स कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, एक ऐसा कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है ना, एक ऐसा कार्बोहाइड्रेट्स जो 2 से लेकर 10 तक मोनोसैकेराइड्स देता है। जब हम लोग क्या करते हैं, हाइड्रोलिसिस करते हैं, मतलब जैसे कोई मोनोसैकेराइड्स है, ठीक है, सॉरी कोई एक ओलिगोसैकेराइड्स है, और जब हम लोग इसका वाटर के साथ इंजेक्शन करवाए तो ये 2 यूनिट हमको दिया, एक एक दिया, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, ओलिगोसैकेराइड्स। जब इसी को लिए हम लोग और हमें यहाँ पे क्या दिया, 3 यूनिट दिया, 1 2 3, तो ऐसे करके दस तक, मतलब दो से लेकर दस तक अगर हमें मोनोसैकेराइड्स मिलता है, ठीक है ना, ओलिगोसैकेराइड्स को अगर हम लोग किसी भी सॉरी किसी भी कार्बोहाइड्रेट्स को जब हम लोग वाटर के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो उस केस में अगर हमें दो से लेकर दस तक, दो से लेकर दस तक मोनोसैकेराइड्स मॉलिक्यूल मिलता है तो हम लोग उसको क्या बोलते हैं, ओलिगोसैकेराइड्स। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? देखिए ध्यान से यहाँ पे ओलिगोसैकेराइड्स क्या हम लोग बोलेंगे कि carbohydrates which give 2 to 10, which gives 2 to 10 monosaccharides, which gives 2 to 10 monosaccharides on hydrolysis, जो कितना देगा दो से लेकर दस तक। कोई दिक्कत है यहाँ तक? इसका बहुत सारे एग्जाम्पल है जो अपने सिलेबस के अंदर पढ़ना मैं वही मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। जैसे यहाँ पे देखिए ध्यान से, सुक्रोज, आप जानते हैं सुक्रोज, लैक्टोज, ठीक है ना, सेलोबियोज, माल्टोज, तो ये अपने एग्जाम्पल है, ठीक है ना, जो हम लोगों को पढ़ना है अपने सिलेबस के अंदर। और ध्यान रखना कि ओलिगोसैकेराइड्स, डाइसैकेराइड्स का मतलब डाइसैकेराइड्स भी हो सकता है, ट्राई भी हो सकता है, टेट्रा भी हो सकता है। अरे बात समझ में, अगर वो दो दिया यूनिट, ठीक है ना, अगर दो मोनोसैकेराइड्स देता है तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, डाइसैकेराइड्स। तीन मोनोसैकेराइड देगा तो हम लोग क्या बोलेंगे उसको, ट्राइसैकेराइड्स। चार देगा तो टेट्रासैकेराइड्स, पांच देगा तो पेंटासैकेराइड्स। अरे बस समझ में, ऐसे करके डेटा डेकासैकेराइड्स हो जाएगा वहाँ पे। जो हम लोग सिलेबस में पढ़ना है वो क्या है आपका, डाइसैकेराइड्स। ये सब के सब क्या है आपके डाई सैकेराइड्स, जो अपने सिलेबस के अंदर पढ़ना है, ठीक है ना। ट्राइसैकेराइड्स, टेट्रासैकेराइड्स ये तो हम लोगों को नहीं पढ़ना है, सिर्फ क्या पढ़ना है हम लोग को यहाँ पे, डाइसैकेराइड्स ही पढ़ने हैं, ठीक है ना। तो अब देखिए ध्यान से यहाँ पे ये भी क्या होता है कि जो ओलिगोसैकेराइड्स होता है, oligosaccharides are soluble in water. जैसे चीनी को लेते हैं तो क्या घुलता नहीं है पानी के अंदर, घुल जाता है। Water and sweet in taste, ये क्या होता है आपका, मीठा होता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, इसको नोट कीजिए, फिर आगे हम लोग बात करते हैं।
यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को कि ओलिगोसैकेराइड्स क्या होगा आपका, जो दो से लेकर दस तक मोनोसैकेराइड्स देगा ऑन हाइड्रोलिसिस, तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे, ओलिगोसैकेराइड्स। ये कितने तरह के होंगे आपके, डाइसैकेराइड्स होंगे, ट्राइसैकेराइड्स होंगे, टेट्रा होंगे, पेंटा, हेक्सा, हेप्टा, ऐसे करके डेकासैकेराइड्स तक होगा आपका, ठीक है ना। लेकिन अपने सिलेबस में क्या पढ़ना है आपको, सिर्फ और सिर्फ डाइसैकेराइड्स ही पढ़ना है, ठीक है ना। डाइसैकेराइड के यहाँ पे एग्जाम्पल है क्या, सुक्रोज, लैक्टोज, माल्टोज, सेलोबियोज, ये सब एग्जाम्पल है। क्लियर है यहाँ तक। और ये सब जो होता है आपका वो वाटर में सॉल्युबल होता है और स्वीट इन टेस्ट मतलब मीठा होता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है आपका, शुगर कहा जाता है। इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, so they are called, so they are called sugar. इसको भी क्या कहते हैं हम लोग, शुगर ही बोलते हैं। कोई दिक्कत है यहाँ तक। अब एक लास्ट होता है आपका क्या, पॉलीसैकेराइड्स। तो पॉलीसैकेराइड्स क्या होगा, नाम से स्पष्ट है, जो ग्रेटर देन टेन मोनोसैकेराइड्स देंगे ऑन हाइड्रोलिसिस, जो greater than ten monosaccharide they on hydrolysis, को क्या बोलते हैं हम लोग, पॉलीसैकेराइड्स, ठीक है ना। क्लियर है यहाँ तक, आ रही बात समझ में? इसको नोट कीजिए, फिर मैं उस पॉइंट को लिख देता हूँ। यहाँ पे अभी हम लोग क्या पढ़ लिए, कार्बोहाइड्रेट्स का हम लोग क्या पढ़ लिए, क्लासिफिकेशन, ठीक है ना। तो क्या क्या है आपका, मोनोसैकेराइड्स, डाइसैकेराइड्स मतलब ओलिगोसैकेराइड्स एंड पॉलीसैकेराइड्स, ठीक है ना। हम लोग बात करने जा रहे हैं यहाँ पे क्या, मोनोसैकेराइड्स के बारे में, कि classification of the monosaccharides on the basis of the number of carbon atom and the functional group present in the carbohydrates या मोनोसैकेराइड्स, ठीक है ना। देखिए ध्यान से यहाँ पे अभी हम बात करें यहाँ पे सेकेंड क्लासिफिकेशन का कि किसका, मोनोसैकेराइड्स का। Monosaccharides are further classified, monosaccharides are further classified on the basis of number of carbon atom and the functional group present, ठीक है ना। जो फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है और नंबर ऑफ कार्बन एटम है ना, उसके आधार पे मोनोसैकेराइड्स को फर्दर क्लासिफाई किया गया, ठीक है ना। यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे मोनोसैकेराइड्स दो तरह के हुए, एक क्या हो गया आपका यहाँ पे अल्डोज, ठीक है ना, दूसरा क्या हुआ यहाँ पे कीटोज। हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, अल्डोज क्या होता है, The monosaccharides which contains only aldehyde group, aldehyde group, अरे बात समझ में, and the monosaccharides which contain ketonic group, अरे बात समझ में यहाँ तक क्लियर है? तो क्या बोलते हैं हम लोग, कीटोज। कोई दिक्कत है यहाँ तक? तो हम लोग यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि aldose which contain aldehyde group, जो क्या रखता है आपका, अल्डिहाइडिक ग्रुप कंटेन करता है। कीटोज क्या होगा आपका, which contain ketonic group, जो क्या करता है आपका, कीटोनिक ग्रुप कंटेन करता है। तो क्या बोलते हैं हम लोग, कीटोज बोलते हैं। तो क्या बोलते हैं हम लोग, अल्डोज बोलते हैं। आरी बात समझ में आता तक क्लियर है? ठीक है। अब देखिए ध्यान से आप इसका जनरल नेम, जनरल नेम हम लोग कैसे लिखते हैं, तो देखिए ध्यान से यहाँ पे अल्ड, फिर यहाँ पे होता है नंबर ऑफ कार्बन एटम, और यहाँ पे क्या लगाते हैं, ओज, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे तीन कार्बन है, हम लोग क्या बोलेंगे, अल्ट्रायोज। पांच कार्बन है, अल्ड पेंटोज, अल्ड हेक्सोज। कोई दिक्कत है यहाँ तक? और यहाँ पे जो जनरल नेम होगा क्या होगा, यहाँ पे कीटो होगा, यहाँ पे अल्ड, ठीक है ना, यहाँ पे क्या हो जाएगा, कीटो, अल्डो, यहाँ पे सॉरी अल्डो, अल्डो कीटो, और यहाँ पे क्या होगा आपका, number of carbon atom, and यहाँ पे क्या लग जाएगा आपका, ओज। कोई दिक्कत है यहाँ तक? इसका जनरल स्ट्रक्चर क्या बताए थे स्टार्टिंग में, क्या होता है आपका, C H O H O H और ये होल एन हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका C H two O H, यहाँ पे एन क्या है, यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या होगा आपका जनरल स्ट्रक्चर इसका, C H two O H C double bond O H O H whole N C H two O H, जहाँ पे एन क्या है आपका जीरो वन टू थ्री, ये इसका जनरल फॉर्म है, ठीक है ना। सी एच ओ ध्यान रखना, ये सी एच ओ क्या है आपका, ये आपका फीसर प्रोजेक्शन है, ठीक है ना। तो फीसर प्रोजेक्शन में यहाँ पे क्या है आपका, सी एच ओ क्या है, टॉप पे है यहाँ पे, कोई दिक्कत है यहाँ तक। और यहाँ पे क्या है आपका, C double bond O C H two O H, ketonic group है, जाहिर सी बात वो बीच में ना आएगा, अगर टॉप पे आ गया कीटोनिक ग्रुप तो वहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, अल्डिहाइड बन जाएगा, इसलिए उसको बीच में रहना पड़ेगा, ठीक है ना, ताकि वो दोनों तरफ क्या रहे, कार्बन प्रेजेंट रहे। तो ये है जनरल नेम, ये क्या आपका जनरल स्ट्रक्चर, ठीक है ना। तो मोनोसैकेराइड दो तरह का हुआ, पहला क्या हुआ अल्डोज, दूसरा क्या हुआ कीटोज, ठीक है ना। अल्डोज किसको बोलेंगे हम लोग, जिसमें अल्डिहाइडिक ग्रुप प्रेजेंट हो। कीटोज किसको बोलेंगे, जिसमें कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट हो। अरे बात समझ में आता है, क्लियर है। जनरल नेम कैसे लिखेंगे हम लोग, तो ठीक है बाबू आप लोग का कि मोनोसैकेराइड को क्लासीफाई किया कि इसके बेसिस पे आपका number of carbon atom present होगा और फंक्शनल जो प्रेजेंट होगा उसके आधार पे, ठीक है ना। तो मोनोसैकेराइड्स को हम लोग क्लासीफाई किए दो तरह से, एक होता है अल्डोज, दूसरा क्या होता है आपका कीटोज, ठीक है ना। अल्डोज हम लोग कब बोलेंगे, जब उस मोनोसैकेराइड्स में अल्डिहाइडिक ग्रुप प्रेजेंट होगा। कीटोज कब बोलेंगे, जब उस, उसमें क्या प्रेजेंट होगा आपका कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट होगा, उसे क्या बोलते हैं हम लोग कीटोज। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ पे जनरल नेम क्या होगा इसका, अल्डो, फिर यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे नंबर ऑफ कार्बन एटम, फिर यहाँ पे लिखेंगे हम लोग ओज, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे aldo number of carbon atom and ose. यहाँ पे क्या होगा जनरल नेम इसका, keto number of carbon atom and ose. कोई दिक्कत यहाँ तक। फिर यहाँ पे हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पे जनरल स्ट्रक्चर, तो जो जनरल स्ट्रक्चर होगा क्या होगा आपका C H O H O H whole N and C H two O H, ठीक है ना। तो जनरल स्ट्रक्चर होगा यहाँ पे क्या होगा आपका C H O H O H whole N C H two O H. C H O यहाँ पे क्या होगा टॉप पे होगा, यहाँ पे एन क्या होगा आपका वन टू थ्री फोर ऐसे करके होगा। यहाँ पे क्या होगा C H two O H C double bond O H O H whole N C H two O H. कोई दिक्कत यहाँ तक। यहाँ पे क्या होगा C H two O H C double bond O H O H whole N C H two O H, ketonic group है ना यहाँ पे, क्लियर है यहाँ तक। तो ये आपका हो गया मोनोसैकेराइड्स का क्लासिफिकेशन, ठीक है ना। अब हम यहाँ पे बारी बारी से क्या करते हैं, एन is equal to one रखते हैं, एन इक्वल टू वन रखते हैं, फिर टू रखते हैं, ऐसे करके हम लोग कुछ कंपाउंड्स बना रहे हैं यहाँ पे, कार्बोहाइड्रेट्स हम लोग बनाने जा रहे हैं, ठीक है ना। इसको नोट कर लीजिए पहले आप लोग। मैं यहाँ पे क्या ले रहा हूँ, एन is equal to one, ठीक है ना, अल्डोज के लिए भी और कीटोज के लिए भी, ठीक है ना। फिर हम क्या लिखेंगे, नाम भी लिखेंगे। तो एन वन पे क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए ध्यान से structure C H O H O H C H two O H, ठीक है ना। इसका नाम लिखिए, यहाँ पे नाम क्या हो जाएगा अल्डो, कितने कार्बन है, एक दो तीन कार्बन है, क्या हो जाएगा ट्राई अल्डो ट्राइओज, क्या नाम हो जाएगा इसका अल्डो ट्राइओज। यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पे C H two O H C double bond O N is equal to, sorry यहाँ पे हम लोग क्या लेंगे N is equal to zero, तो यहाँ पे जीरो से स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, ये तो गैप हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका सी एच टू ओ एच, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो जनरल नाम क्या हो गया अल्डो ट्रायोज, इसका नाम क्या हो जाएगा कीटो ट्रायोज, कीटो ट्रायोज। ये क्या होगा ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा, क्या होगा ये ऑप्टिकली इनएक्टिव, और ये क्या होगा आपका? ऑप्टिकली एक्टिव, ऑप्टिकली एक्टिव होगा। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? इसका नाम होता है ग्लिसरल्डिहाइड। नाम क्या होता है? ग्लिसरल डिहाइड। नाम क्या होता है आपका? ग्लिसरल्डिहाइड। इसका नाम होता है आपका dihydroxy acetone, dihydroxy acetone. Common name, general name तो क्या हो जाएगा? कीटोट्राइओज। दो दो ओ एच ग्रुप है ना, तो डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन होता है ना, इसको बोलते हैं ना acetone, C H three C double bond O C H, इसको क्या बोलते हैं? एसीटोन बोलते हैं। यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे ओ एच लग गया, यहाँ पे कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? अब यहाँ पे N is equal to two लेते हैं हम लोग, तो यहाँ पे क्या होगा आपका? C H O H O H H O H C H two O H, ठीक है ना। अगर हम लोग यहाँ पे एन इज इक्वल टू यहाँ पे वन लेना पड़ेगा हमको, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा? C H two O H C H two O H C double bond O H O H C H two O H, ठीक है। हम यहाँ पे लेते हैं एन इज इक्वल टू थ्री लेते हैं। क्या लेते हैं हम यहाँ पे? एन इज इक्वल टू थ्री। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? C H O H O H H O H H O H, और ये क्या हो जाएगा आपका? C H two O H. इसका नाम बता सकते हैं आप? General name, general name aldo, कितने कार्बन है? एक दो तीन चार, टेट्रोज, अल्डो टेट्रोज, ठीक है ना। यहाँ पे एक दो तीन चार, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? कीटो, कीटो टेट्रोज। क्या नाम होता है इसका? कीटो टेट्रोज। इसका नाम बताइए, एक दो तीन चार पाँच, तो नाम क्या हो जाएगा आपका? अल्डो पेंटोज। नाम क्या हो जाएगा इसका? अल्डो पेंटोज। यहाँ पर हम एन कितना लेंगे? टू लेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? C H two O H C double bond O तो हो गया। यहाँ पे एन टू लेना है तो H O H H O H C H two O H, तो एन इजकल टू टू लेंगे हम लोग यहाँ पे। इसका नाम बताइए क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार पाँच, कीटो पेंटोज। ये भी क्या है आपका? अल्डो पेंटोज। एक और होगा यहाँ पे क्या? एन इजकल टू फोर लेंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका? अल्डो हेक्सोज, ठीक है ना।
यहाँ पर हम क्या लेंगे, एन इज इक्वल टू फोर लेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या बनेगा आपका, C H O H O H H O H H O H H O H C H two O H. तो नाम क्या हो जाएगा यहाँ पे, अल्डो हेक्सोज। इसका नाम क्या हो जाएगा, aldo hexose. N is equal to three पे क्या हो जाएगा आपका, C H two O H C double bond O H O H H O H H O H और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी एच टू ओ एच, ठीक है ना। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? तो यहाँ तक हेक्सोज तक, इसका नाम क्या हो जाएगा, कीटो हेक्सोज, कीटो हेक्सोज, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं यहाँ पे क्या, अल्डोट्रायोज, क्या अल्डोट्रायोज, मतलब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पे क्या, अल्डोज से स्टार्ट कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, अल्डोज, ठीक है ना। तो अल्डोज में देखें तो यहाँ पे क्या क्या होगा, अल्डोट्रायोज होगा, अल्डो टेट्रोज होगा, अल्डो पेंटोज होगा, अल्डो हेक्सोज होगा, इस तरह से होगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो यहाँ पहला क्या है आपका, aldo triose, aldo tetrose, aldo pentose and aldo hexose. कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? और मेनली हम लोग को यही पढ़ना है, इसमें सिर्फ पढ़ना आपको क्या, यहाँ पे एक कीटो हेक्सोज पढ़ना है। क्या पढ़ना है यहाँ पे, कीटो हेक्सोज पढ़ना है। किसके अंदर, कीटोज के अंदर, ठीक है ना। जो फ्रक्टोज आता है बस वही हम लोग को पढ़ना है, ज़्यादा डिटेलिंग हम लोग को नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। और इसमें भी मोस्ट इंपॉर्टेंट अल्डो हेक्सोज है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे आपका, अल्डो हेक्सोज है, ठीक है ना। लेकिन इसमें थोड़ा थोड़ा हम लोग पढ़ेंगे, ज़्यादा नहीं, लेकिन अल्डो हेक्सोज हम लोग को पूरा डिटेल में पढ़ना है, अल्डो हेक्सोज। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? और उसमें तो बस सिर्फ और सिर्फ यही दिया है पढ़ने के लिए, और ज़्यादा कुछ नहीं दिया है, कीटो हेक्सोज के अलावा कुछ नहीं दिया है पढ़ने के लिए, ठीक है ना, जो अपने सिलेबस के अंदर रखा है, ठीक है ना। तो इसको नोट कीजिए, फिर स्टार्ट करते हैं क्या, अल्डो ट्रायोज से स्टार्ट करता हूँ मैं।
देखिए ध्यान से यहाँ पे फर्स्ट अल्डो ट्रायोज, नाम क्या है? अल्डो ट्रायोज, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या होगा आपका C H O H O H और C H two O H. इसका नाम बताए थे क्या होता है? ग्लिसरल डिहाइड। इसका नाम क्या होता है? ग्लिसरल डिहाइड। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? जब यहाँ पे एन इक्वल टू वन होगा ना, अल्डोज में एन वन होगा, तब नाम क्या हो जाएगा? ग्लिसरल डिहाइड इसका, ठीक है ना। अब देखो ध्यान से यहाँ पे ये जो कायरल सेंटर है, लास्ट कायरल सेंटर, एक ही तो सेंटर है, तो ये लास्ट ही हो या फर्स्ट हो, एक ही चीज़ है। इस पे ओ एच कहाँ पे है? राइट साइड में। तो जब भी राइट साइड में होता है तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग? D form, capital D form, ठीक है ना। अब देखो ध्यान से यहाँ पे इसे हम लोग क्या लेंगे? मिरर इमेज, ठीक है। हम लोग क्या लेंगे हम इसका मिरर इमेज। तो पता है यहाँ पे क्या बनेगा? C H O O H H और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका C H two O H. इसको बोलते हैं हम लोग क्या? एल ग्लिसेरल डिहाइड। इसका नाम क्या है? एल ग्लिसरल डिहाइड। तो यहाँ पे क्या हुआ आपका? ओ एच कहाँ पे आ गया? लेफ्ट हैंड साइड में, ठीक है ना। ओ एच कहाँ पे आपका? लेफ्ट हैंड साइड में। नाम क्या हो जाएगा? एल ग्लिसरल डिहाइड। तो दिक्कत है यहाँ तक। और ध्यान रखना कि D and L form are the mirror image to each other. एक दूसरे क्या होता है आपका? मिरर इमेज होता है, ठीक है ना। अगर ओ एच क्या है राइट हैंड साइड में तो नाम क्या हो जाएगा? D form. O H left में है तो नाम क्या हो जाएगा? एल फॉर्म। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? ठीक है। सेकेंड अल्डो टेट्रोज, नाम क्या है यहाँ पे? अल्डो टेट्रोज, ठीक है ना। तो मतलब यहाँ पे क्या होगा? C H O H O H H O H C H two O H, C H O H O H H O H C H two O H. कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? अब यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए दांत, यहाँ पे यहाँ पे दो कायरल सेंटर, यहाँ पे एक ही कायरल सेंटर ना, चेक कीजिए। तो हम जानते हैं कि नंबर ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर्स कैसे निकालते हैं, नंबर ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर्स कैसे निकालते हैं? टू के पावर एन से। तो टू के पावर वन का मतलब कितना हुआ? टू, यही दो है, देखिए ध्यान से। और दोनों दोनों क्या ऑप्टिकली एक्टिव है, कोई पी ओ सी ओ नहीं इसके अंदर। अल्डो टेट्रोज में देखिए ध्यान से इसको, अभी कितने कायरल सेंटर है यहाँ पे? दो कायरल सेंटर है, कोई पी ओ सी ओ नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? टू के पावर टू यानी कि फोर हो जाएगा यहाँ पे। अब टोटल आइसोमर्स कितने होंगे? फोर ऑप्टिकल आइसोमर। कितने होंगे यहाँ पे? फोर ऑप्टिकल आइसोमर्स होंगे, ठीक है ना। फोर बनाएंगे हम लोग इसका, देखिए ध्यान से यहाँ पे। अब हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे? C H O H O H H O H C H two O H. अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, देखिए ध्यान से यहाँ पे। अब इससे हम लोग क्या लेते हैं, मिरर इमेज ले लेते हैं, तो एक दूसरा फॉर्म बन जाएगा O H H O H H. Check कीजिए, कोई दिक्कत यहाँ तक। अब क्या कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे इस सेंटर पे चेंज कर रहे हैं, चेंज कीजिए, एक सेंटर पे चेंज करना है, दोनों सेंटर पे नहीं, क्योंकि दोनों सेंटर पे चेंज हो गया। चेक कीजिए यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, O H H H O H C H two O H C H two. अब क्या लेना है, इसका मिरर इमेज ले लेना है, तो यहाँ पे आ जाएगा H O H O H H, ठीक है ना। देखिए ध्यान से यहाँ पे ये क्या है, एक दूसरे का मिरर इमेज है, कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है। तो ये क्या हो जाएगा आपका डी, ठीक है ना, डी फॉर्म क्यों, क्योंकि देखिए ध्यान से जो लास्ट का सेंटर उस पर क्या है, एच ओ एच का पोजीशन कहाँ पे है, ओ एच कहाँ पे है, राइट हैंड साइड में, ठीक है ना। और ये देखिए ध्यान से यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, ओ एच लेफ्ट हैंड साइड में है, लेकिन ये एक दूसरे क्या है, मिरर इमेज है। D and L form are always mirror image to each other. आप, आप कहेंगे सर कि सर यहाँ पे ये और ये दोनों क्या डी और एल फॉर्म होगा क्या, डी और एल फॉर्म जरूर होगा, लेकिन वो, लेकिन इस कम इसका नहीं होगा वो एल फॉर्म, इसका ये एल फॉर्म नहीं होगा, किसका होगा, इसका होगा, क्योंकि D and L form are the mirror image होता है एक दूसरे का, ठीक है ना। इसका नाम क्या हो जाएगा, डी। जब दोनों के दोनों एच सेम साइड होंगे तो हम लोग क्या बोलते हैं, इरिथ्रोज, इरिथ्रो बोलते हैं, और वहाँ क्या लगा देंगे हम लोग, ओज लगा देंगे, इरिथ्रोज, ठीक है ना। यहाँ पे दोनों एच क्या है आपका सेम साइड में है, ये भी इरिथ्रोज है, लेकिन कौन सा इरिथ्रोज है, एल इरिथ्रोज है। ये क्या है आपका एल इरिथ्रोज। जब दोनों एच सेम साइड हो जाता है क्या बोलते हैं हम लोग, फिशर प्रोजेक्शन में जब दोनों एच क्या हो जाए आपका सेम साइड हो जाता है हम लोग क्या बोलते हैं उसको, इरिथ्रो बोलते हैं, इरिथ्रो। और दोनों अपोजिट हो जाता है क्या बोलते हैं, थ्रियो। जैसे ज्योमेट्री में क्या बोलते हैं हम लोग, अगर सेम ग्रुप सेम साइड होता है तो बोलते हैं हम लोग सिस फॉर्म, अगर सेम ग्रुप अपोजिट साइड होता है तो क्या बोलते हैं हम लोग, ट्रांसफॉर्म, ठीक है ना। देखिए ध्यान से यहाँ पे, यहाँ पे दोनों के दोनों एच क्या है, अपोजिट साइड में, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, थ्रियो हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका नाम, थ्रियोज। नाम क्या होगा, थ्रियोज। लेकिन ये डी फॉर्म की एल फॉर्म, तो हम लोग क्या करेंगे, मेन फंक्शनल ग्रुप कहाँ पे है, टॉप पे है। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे लास्ट कायरल सेंटर पे एच एंड ओ एच का पोजीशन, लास्ट कायरल सेंटर पे चेक कीजिए यहाँ पे, तो ओ एच कहाँ पे राइट में, तो ये क्या हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, डी थ्रियोज। यहाँ पे चेक कीजिए, यहाँ पे ये भी थ्रियोज है, ये क्या है, थ्रियोज, बट यहाँ पे लास्ट कायरल सेंटर पे एच ओ एच का पोजीशन कहाँ पे है आपका, ओ एच कहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे एल थ्रियोज। कोई दिक्कत है यहाँ तक? तो D threose, L threose, D threo, sorry L D erythrose, L erythrose, D threose and L threose. कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? यहाँ पे कितने बने आपके, फोर ऑप्टिकल आइसोमर्स, एक दो तीन चार, and all are optically active, और सबके सब क्या है आपके All are optically active. कोई दिक्कत है यहाँ तक? ध्यान रखना है, दो चीज़ें हम लोग यहाँ पे सीखे क्या, D form and L form. D form क्या होता है कि जब लास्ट कायरल सेंटर पे फ्रॉम द टॉप, टॉप से लास्ट कायरल सेंटर पे, और टॉप पे कौन होगा आपका प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप। टॉप पे क्या होगा, फिशर के जो टॉप होगा ना उस पर कौन प्रेजेंट होगा आपका फीस, अ, प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप, जो मेन फंक्शनल ग्रुप है, सी एच ओ है ना, तो ये कहाँ पे प्रेजेंट है आपका टॉप पे। तो main functional group, principal functional group must present at the top. तब हम लोग वहाँ से चेक करेंगे किस पे, लास्ट कायरल सेंटर पे हम लोग चेक करेंगे एच एंड ओ एच का पोजीशन। अगर O H right hand side में तो हम लोग बोलेंगे डी फॉर्म, ठीक है ना। अब ये नहीं कि इसका डी फॉर्म ये है, अगर ओ एच हमको कहीं और किसी कंपाउंड में दिख गया कि ओ एच लेफ्ट हैंड साइड में तो एल फॉर्म बोल देंगे। अरे बात समझ में, तो इसका वो एल फॉर्म जरूर होगा लेकिन इसका एल फॉर्म नहीं होगा। अरे बात समझ में, ये भी देखना चाहिए, ये भी एल फॉर्म है, ये भी एल फॉर्म है, बट उसका नहीं एल फॉर्म। इसका एल फॉर्म हमेशा क्या होगा, मिरर इमेज होगा। ये डी फॉर्म है लेकिन इसका एल फॉर्म क्या होगा, मिरर इमेज होगा। और जैसे ही मिरर इमेज लेंगे तो ओ एच कहाँ पे आ जाएगा आपका, लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएगा। चेक कीजिए यहाँ पे, कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? तो ये हो गया आपका क्या, अल्डो टेट्रोज। अब एक आता है अल्डो पेंटोज, फिर हम लोग पढ़ेंगे अल्डो हेक्सोज। इसको नोट कीजिए पहले आप लोग, अल्डो पेंटोज। यहाँ पे कितने होंगे आपके, थ्री होंगे। Chiral centre C H O H O H H O H, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका सी एच टू ओ एच। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे ये तो एक फॉर्म हो गया आपका, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, इस सेंटर पे एक चेंज कर रहे हैं, फिर हम लोग इस सेंटर पे चेंज करेंगे। पहले हम यहाँ पे निकाल लेते हैं क्या, नंबर ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर्स कितने होंगे। तीन का सेंटर है, टू के पावर थ्री यानी कि एट होगा। यहाँ पे नंबर ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर्स कितना होगा, नंबर ऑफ ऑप्टिकल आइसोमर कितना होगा, एट, ठीक है ना। और सब के सब क्या होंगे यहाँ पे, ऑप्टिकली एक्टिव होंगे, ठीक है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, इसमें चार डी फॉर्म बनाते हैं और चार क्या बनाते हैं हम लोग, एल फॉर्म बनाते हैं। कोई दिक्कत है यहाँ तक? जैसे मान लीजिए यही एक फॉर्म है, ठीक है ना। अगर हम लोग यहाँ पे इसका क्या ले लें, ये क्या आपका डी फॉर्म दिख रहा है आपको, तो ये डी फॉर्म है, चेक कीजिए, क्योंकि यहाँ पे H O H, O H कहाँ पे है, राइट हैंड साइड में है। इसका लेते हैं हम लोग अगर मिरर इमेज, इसका हम लोग क्या लेते हैं, mirror image, O H H, O H H, और यहाँ पे क्या जाएगा, O H H, C H two O H. तो क्या ये एल फॉर्म हो जाएगा? कोई दिक्कत है यहाँ तक? अरे बात समझ में। अब क्या करते हैं हम लोग, इस सेंटर पे एक चेंज करते हैं, C H O O H H, बस एक चेंज करते हैं, H O H H O H, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, C H two O H. एक ये फॉर्म हुआ। क्या हम लोग इसका मिरर इमेज ले लें ताकि एल, ये डी फॉर्म है ना, इसका मिरर इमेज लेंगे तो क्या बन जाएगा, एल फॉर्म। चेक कीजिए, H O H O H H O H H, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका C H two O H. ये क्या हो जाएगा आपका एल फॉर्म। तो दिक्कत है यहाँ तक। तो यहाँ पे चेंज कर चुके हैं, देखिए ध्यान से, अब यहाँ पे चेंज करते हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे चेंज करते हैं। बताइए यहाँ पे सी एच ओ सिर्फ यहाँ पे चेंज करता है, बाद बाकी सब फिक्स। तो H O H O H H H O H C H two O H, ठीक है ना। अब हम यहाँ पे क्या लेंगे, इसका mirror image, C H O O H H H O H O H H, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे डी फॉर्म, और ये क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे एल फॉर्म। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? अरे बात समझ में। अब हम लोग क्या करते हैं, इस दोनों सेंटर पे चेंज करते हैं। क्यों? अब ध्यान से, अगर आप यहाँ पे चेंज कर देंगे, अगर आप लोग यहाँ क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे चेंज कर दे रहे हैं सिर्फ, ठीक है ना, तो कोई ना कोई एक फॉर्म यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे चेंज करते हो तो क्या हो जाएगा, डी फॉर्म हो जाएगा ना, एल फॉर्म हो जाएगा ना इसका। और यहाँ पर हम चेंज करते हैं तो क्या हो जाएगा, एल फॉर्म हो जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं, डी फॉर्म बनाने की कोशिश करते हैं। तो डी फॉर्म के लिए इसको तो फिक्स करना पड़ेगा, डी फॉर्म के लिए इसको तो फिक्स करना पड़ेगा ना। कोई दिक्कत है यहाँ तक? चेंज हमेशा यहीं पे करना होगा, तो यहाँ पे किए, फिर यहाँ पे किए, अब दोनों जगह पे कर देते हैं बारी बारी से। तो बताइए यहाँ पे क्या बनेगा, C H O O H H O H H और यहाँ पे C H two O H. अब इसे ले लीजिए क्या, mirror image, H O H H O H O H H, तो क्या ये डी फॉर्म रह गया और ये क्या हो जाएगा आपका इसका एल फॉर्म। देखिए आठ फॉर्म बन गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। कैसे बना है सुनिए ध्यान से, यहाँ पे पहले क्या किए, सारा एच एक साइड, सारा ओ एच एक साइड, एक फॉर्म। इसका ले लिया हम लोग क्या, मिरर इमेज दूसरा फॉर्म, एल फॉर्म हो जाएगा, ठीक है ना। अब क्या किया हम लोग, यहाँ पे चेंज किए, यहाँ पे हम लोग चेंज किए तो ये बना इसका मिरर इमेज दूसरा एल फॉर्म। अब यहाँ पे चेंज किए तो ये बना इसका मिरर इमेज ये, ठीक है ना। अब क्या कर रहे हैं हम लोग, डी फॉर्म को फिक्स करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसके पोजीशन को चेंज नहीं करना पड़ेगा। डी फॉर्म बनाने के लिए हमें इसके पोजीशन को चेंज नहीं करना पड़ेगा, ठीक। इसको फिक्स कर दिया मैंने। अब क्या किया, पहले यहाँ पे चेंज किया, फिर यहाँ पे चेंज किया, अब क्या किया, दोनों जगह चेंज कर दिए, तो ये बन गया यहाँ पे, देखिए ध्यान से यहाँ पे। और ये आठों के आठों क्या है, कंप्लीट एक दूसरे से डिफरेंट है, चेक कर लीजिए आप, ठीक है ना, कोई दिक्कत है यहाँ तक। अब देखते हैं यहाँ पे, जब यहाँ पे सब के सब एक साइड है, इसको बोलते हैं राइबोज, इसका मिरर इमेज एल राइबोज, ठीक है ना। अब यहाँ पे चेंज किए तो इसको बोलते हैं एराबिनोज, इसको बोलते हैं एल एराबिनोज, एल एराबिनोज, ठीक है ना। अब यहाँ पे चेंज किए बीच में, ठीक है ना, कोई दिक्कत है यहाँ तक, बोलते हैं जाइलोज, और ये क्या हो जाएगा, एल जाइलोज, ठीक है ना। अब क्या किए, दोनों जगह चेंज कर दिए, नाम क्या हो जाएगा, लाइक्सोज। ऐसे ही ऑर्डर याद रखना है, पहले एक चेंज किए, फिर दूसरा चेंज किए, फिर इसी दोनों पे चेंज कर दिए। तो बताऊंगा ऐसा शॉर्टकट याद करने का। जाइलोज बोलते हैं लाइक्सोज, और ये क्या हो जाएगा, एल लाइक्सोज। याद रखिएगा शॉर्टकट क्या, रास्कल, रास्कल एक वर्ड होता है, ठीक है ना, वर्डिंग होता है रास्कल, जो खासकर महिलाएं इस्तेमाल ज़्यादा करती हैं। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे रास्कल का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, शॉर्टकट, अदर वे, अदर वे में नहीं लेना है इस चीज़ को। आर से क्या हुआ यहाँ पे राइबोज, ए से क्या हुआ एराबिनोज, एक्स से क्या हुआ आपका जाइलोज, और एल से क्या हो गया लाइक्सोज। याद रहेगा ये आठों फॉर्म, ठीक है ना। पहले क्या किया हम लोग, सारा एच एक साइड, सारा ओ एच एक साइड, एक फॉर्म, फिर उसका हम लोग क्या ले लिया, मिरर इमेज एल फॉर्म हो जाएगा। तो पहले आपको क्या करना है, डी फॉर्म बना लेना है, ठीक है ना। एल फॉर्म तो आप जान गए कि मिरर इमेज बनने वाला है, ठीक है ना। तो डी फॉर्म कैसे बनाएंगे, सुनिए ध्यान से। यहाँ पे जो लास्ट कार्बन सेंटर है ना, उस पर कोई छेड़खानी नहीं करना है डी फॉर्म बनाने के लिए। क्यों डी फॉर्म बनाना है तो यहाँ पे लास्ट कार्बन सेंटर पे ओ एच कहाँ पे होना चाहिए आपका, राइट हैंड साइड में होना चाहिए। इस पर छेड़खानी कर दिए तो एल फॉर्म चला जाएगा वो, इस पर छेड़खानी नहीं करना है तो फिर क्या करेंगे हम लोग, एक चेंज किए एक फॉर्म आ जाएगा, इस सेकेंड पे सेंटर पे चेंज किए दूसरा फॉर्म आ जाएगा, फिर इस दोनों पे चेंज कर दिए एक ही साथ, दोनों पे चेंज कर दिए एक ही साथ, तीसरा फॉर्म आ जाएगा। तो एक दो तीन और ये खुद एक चार, चार डी फॉर्म हो गया। अब उस जो बनाया उसका ले लीजिए मिरर इमेज, चार एल फॉर्म हो जाएगा, आठ हो जाएगा टोटल। देखिए ध्यान से यहाँ पे, यहाँ पे एक चेंज किए हैं, ठीक है ना, फिर यहाँ पे एक चेंज किए हैं और फिर यहाँ पे दोनों चेंज कर दिए हैं, ठीक है ना। इसी तरह पे होता है अल्डो हेक्सोज का भी होता है, ठीक है ना, बता रहा हूँ अल्डो हेक्सोज क्या होता है। अच्छा, एक टर्म होता है ईपीमर। ईपीमर क्या होता है समझते हैं हम, या डायस्टोमर्स क्या होता है समझते हैं चीज़ को हम लोग। देखिए ध्यान से यहाँ पे ईपीमर क्या होता है, मतलब डायस्टोमर्स क्या होता है, जो एक दूसरे का, एक दूसरे का मिरर इमेज नहीं हो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, डायस्टोमर्स। मतलब stereoisomers which are not the mirror image to each other are called diastereomers, ठीक है ना। अब ईपीमर क्या होता है, एक ऐसा फिशर प्रोजेक्शन जिसमें हम लोग एच ओ एच का जो अरेंजमेंट है ना, एक ऐसा फिशर प्रोजेक्शन जिसमें एच ओ एच का जो अरेंजमेंट है सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्टिकुलर कायरल कार्बन पे चेंज होगा, सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्टिकुलर कायरल चेंज, कायरल सेंटर पे चेंज होगा और कहीं चेंज नहीं होगा। अगर एक से ज़्यादा जगह चेंज है तो उसको बोलते हैं डायस्टोमर्स। कोई दिक्कत है यहाँ तक? अगर सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह चेंज होगा तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, ईपीमर। जैसे दो फॉर्म दिया आपको, दो फिशर प्रोजेक्शन दिया, दोनों फिशर प्रोजेक्शन में आप देखें क्या कि कहीं भी सिर्फ और सिर्फ एक ही कायरल सेंटर पे एच ओ एच का पोजीशन जो अरेंजमेंट है वो चेंज कर रहा है और बाद बाकी सब फिक्स है, तो उस केस में वो क्या हो जाएगा आपस में आपका ईपीमर। अच्छा बताइए, लेकिन एक से ज़्यादा जगह चेंज होगा तो क्या हो जाएगा, डायस्टोमर्स। अच्छा बताइए, जो ईपीमर है क्या वो डायस्टोमर्स होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा, ठीक है ना, क्योंकि ईपीमर तो एक क्या है आपका, एक खास कंडीशन है, एक पार्टिकुलर कंडीशन है, लेकिन डायस्टोमर्स जो एक दूसरे का मिरर इमेज नहीं होगा। अब जरा सोचिए कि किसी भी फिशर प्रोजेक्शन में अगर एक हम लोग इंटरचेंज कर देते हैं तो क्या वो कभी भी एक दूसरे का मिरर इमेज आएगा क्या? नहीं आएगा। और डायस्टोमर्स क्या होता है, जो एक दूसरे का मिरर इमेज नहीं हो, उसे क्या बोलते हैं डायस्टोमर्स। फॉर एग्जाम्पल देखिए ध्यान से यहाँ पे से हम आपसे पूछे कि फर्स्ट सेकेंड, ठीक है ना, फर्स्ट और सेकेंड क्या ये ईपीमर है? क्या ये ईपीमर होगा? नहीं। क्यों? क्योंकि सिर्फ यहाँ पे क्या हुआ, दोनों जगह चेंज हो गया, देखिए ध्यान से, लेकिन क्या ये दोनों आपस में डायस्टोमर्स होगा? क्या ये दोनों आपस में डायस्टोमर्स होगा कि नहीं होगा, कि क्या होगा? क्योंकि देखिए टर्म होता है इनएंशियोमर्स भी होता है, पता है ना आपको, टर्म क्या होता है आपका, इनएंशियोमर्स। क्लियर है? डायस्टोमर्स क्या बोला, जो एक दूसरे का मिरर इमेज नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए आपसे हम पूछते हैं फर्स्ट या सेकेंड या थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ और ये क्या हो जाएगा आपका एट, ठीक है ना। तो मैं आपसे पूछा कि वन थ्री बताइए, वन फाइव बताइए, वन सेवन बताइए क्या होगा आपस में, मतलब वन और थ्री, क्या यहाँ पे दिख रहा है आपको कि वन और थ्री में सिर्फ एक ही सेंटर पे चेंज हो रहा है? चेक कीजिए यहाँ पे, बाद में सब फिक्स है, तो ये दोनों क्या हो जाएगा आपस में, ईपीमर। क्या हो जाएगा ये आपस में, ईपीमर। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? फिर बोला one and five, one and five, इसमें चेक कीजिए, सिर्फ और सिर्फ एक ही सेंटर पे चेंज हुआ है। देखिए ध्यान से यहाँ पे, ये भी क्या हो जाएगा आपका ईपीमर। सिर्फ और सिर्फ एक ही सेंटर पे अगर एच ओ एच का पोजीशन चेंज करता है, अरेंजमेंट चेंज करता है, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, epimer. All epimer are diastereomers. क्या ये दोनों आपस में डायस्टेरोमर्स नहीं है? चेक कीजिए तो वन एंड थर्ड दोनों आपस में डायस्टेरोमर्स है। क्यों? क्योंकि ये दोनों, क्योंकि ये दोनों आपस में मिरर इमेज नहीं है। चेक कीजिए, क्या इसका मिरर इमेज ये आएगा क्या? नहीं, ये दोनों आपस में डायस्टेरोमर भी हैं। All epimers are diastereomers but all diastereomers are not epimers, ठीक है ना, क्योंकि डायस्टेरोमर्स में एक से ज़्यादा सेंटर पे एच ओ एच का अरेंजमेंट चेंज हो सकता है। ये डायस्टेरोमर्स में एक से ज़्यादा सेंटर पे एच ओ एच का अरेंजमेंट चेंज हो सकता है, लेकिन ईपीमर में सिर्फ और सिर्फ एक ही पोजीशन पे चेंज होना चाहिए एच एंड ओ एच का पोजीशन। बात को ध्यान रखना है। वन एंड बताइए सेवन, सिक्स नहीं सेवन, ध्यान रखिएगा इसको। सेवन बताइए यहाँ पे, वन एंड सेवन बताइए क्या होगा आपस में, एक जगह चेंज, यहाँ पे दोनों जगह चेंज कर गया। देखिए ध्यान से यहाँ पे, यहाँ पे दोनों जगह चेंज कर गया, तो बताइए दोनों आपस में क्या होगा, डायस्टेरोमर्स नॉट ईपीमर्स। दोनों आपस में क्या हो जाएगा, डायस्टेरोमर्स। मतलब हम कोई भी यहाँ पे पेयर लेकर बना सकते हैं। ये दोनों तो खैर आपस में क्या होगा, इनएंशियोमर्स। ये दोनों आपस में क्या होगा, इनएंशियोमर्स। ये दोनों आपस में क्या होगा, इनएंशियोमर्स। ये दोनों आपस में क्या होगा, इनएंशियोमर्स। जिसका हम लोग मिरर इमेज ले लिए हैं ना, जिसका हम लोग मिरर इमेज ले लिए हैं और उसमें पी ओ सी एस नहीं है, तो इसका मतलब उसका जो मिरर इमेज होगा ना हमेशा क्या होगा, इनएंशियोमर्स नहीं होगा, क्योंकि वो सुपर इम्पोज नहीं करेगा इसके ऊपर। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? बस एक बचता पर क्या है यहाँ पे अल्डो हेक्सोज हम लोग अगले क्लास में करेंगे। यहाँ तक क्लियर है? तो नोट कर लीजिए आप लोग।